फीमेल्स की टॉप सेक्रेट आठ ऐसी जगह हैं जहां पर अगर आप उन्हें टच भी कर दो तो वो फूल एकसाइटेड हो जाती है कि इन जगह उपर उन्हें टच के यानि कि रूमेंस एक लव टच होता है कपल से तो उनके मेश में रूमेंस और टच होना काफी जरूरी है क्योंकि यह उनकी प्यार को इंक्रीज करता है बढ़ाता है तो एट पार्ट सब बॉड़ी में सबसे इंपोर्टन है उनकी हथेली उ और उम्हें आपका अटेंशन मिनने लगता है इसके लिए कहाँ जाता है कि हेली ओको टेच किई जर आपको दिल तक पहुचना है नामबर टू है वह लेप्स हाई पिंक लिप्स पिंक लिप्स तो ऐसे जो पिंक लिप्स होते है ना लिप्स सबसे संसरिव पार्ट है बात क उनके backbone का जो center है, वहाँ बे, जहां से वो जो है अपनी blouse का hook लगाती है, वहाँ का जो हिस्सा होता है ना, उन्हें अगर touch करने से वो काफी जादा sensitivity में आ जाती है, उतेजित हो जाती है, और जी हा, उनके सरोरे में जरा सा गुदाहट होती है, और वो हस्ती भी है, ऐसा अग किस कर ले, टच कर ले, तो लड़किया फुल क्रेजी हो रहाती है, उन्हें गंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, और वो उनके body का सबसे sensational पार्ट होता है, तो कई जगर पे आपने देखा होगा कि neck पे किस करते हैं, अगर आप तीबी पे कहीं भी देते हैं, रोमैंट होता है, और वो काफे excited भी होती है, और satisfy भी होती है, next है scalp, यानि scalp पो टश करने से, उनके mind में relaxing, hormone एक्टिवेट होता है, जिनके वज़े से वो काफे relax हो जाती है, और उनका mood जो फ्रेश हो जाता है, और जहीं हा, उनका sensation जो है, वो काफी होता है, अच्छा scalp में ही, अगर आप उनके बाल के बीच में अपना हाथ फेरे, तो वो जो है, काफे जल्दी अपने आखे बंद करने लगती है, और mood बन जाता है, उनका, romantic भी होता है, scalp पे टच करना, बालों के अंदर टच करना, तो ऐसे सारे चीज़े हैं, आपके बीच में bonding को ही strong करती है, दोस्तों इस वीडियो का intention था, आपके कपल के बीच में बहुत अच्छे से love life को, आपके sexual life को अच्छे से बताना, और अच्छे से अपनी life को happily जिने के लिए, आपको अपनी sexual life को भी काफी अच्छे से चलाना होता है, तो दोस्तों, कैसे लिए इस वीडियो, ज़रूर लाइक करें और ज़रूर करें, thank you so much.